यूपी में चुनावों को लेकर गहमा गहमी काफी तेज हो गई है। हर नए दिन के साथ कोई नया ऐलान, कोई नया वादा और कोई नया शब्द सुनने मिल जाता है। जी हाँ, यूपी में सियासी दाव पेचों में शब्दों का खिलवाड़ भी खूब होता है। तभी तो अब्बाजान से लेकर जिन्ना और औरंगजेब जैसे शब्दों ने एंट्री चुनाव में हो चुकी है। अब एक नया शब्द चुनावों में उभरा है। इस शब्द के सहारे सपा ने BJP को घेरा है और उसकी नैया डूबने की भविष्यवाणी भी कर दी है। कौन सा है ये नया शब्द, आइए देखते हैं।
यूपी चुनावों में समाजवादी पार्टी के हौसले इस बार बुलंद दिखाई दे रहे हैं। समाजवादी पार्टी को यकीन है कि BJP के पाँच सालों के शासन में जनता निराश हो चुकी है और अपने बेहतर भविष्य के लिए वो फिर से समाजवादी पार्टी को ही सत्ता सौंपेगी। सपा मुखिया Akhilesh Yadav तो 400 से अधिक सीटों से जीत का दावा कर ही चुके हैं। अब समाजवादी पार्टी के पिछड़ा वर्ग प्रकोष्ठ के अध्यक्ष ने BJP की नाव डुबोने की बात कही है। मंगलवार को गोसाईगंज विधानसभा में सपा पिछड़ा वर्ग प्रकोष्ठ के प्रदेश अध्यक्ष राजपाल कश्यप ने कहा कि अब BJP की नाव डुबोनी है, मल्लाह ही डुबो सकता है। अल्लाह और मल्लाह के अलावा BJP को कोई नहीं बचा सकता। राजपाल कश्यप ने BJP पर निशाना साधते हुए कहा कि ऊपर अल्लाह और नीचे मल्लाह, अगर अल्लाह और मल्लाह न चाहें तो BJP को कोई बचा नहीं सकता है। वहीं गोसाईगंज के पूर्व विधायक और मौजूदा सपा प्रत्याशी अभय सिंह ने भी दावा किया है कि सपा में आ रही भीड़ को देखते हुए इनकम टैक्स की रेड डाली जा रही है। जनता बदलाव कर रही है। मजदूरों और किसानों का इंतकाम होगा और 2022 में बदलाव होगा। दलितों और पिछड़ों का इंतकाम होगा और 2022 में बदलाव होगा। तो बदलाव होगा से लेकर अल्लाह और मल्लाह का डर BJP को दिखाया जा रहा है। इसलिए देखना दिलचस्प होगा कि क्या BJP इन भाषणों से डरेगी या फिर पलटवार करेगी। db live ki report.